नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है स्टार मिस्को न्यूज़ में। दोस्तों, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने पाँच साल का लंबा इंतजार छात्रों का समाप्त कर दिया है। जी हां, आखिरकार केन सुपरवाइजर 2016 का अंतिम परिणाम जारी हो गया है। जैसा कि मैंने आपको बताया था अपनी दोपहर की वीडियो में कि upsssc आज शाम छह बजे तक केन सुपरवाइजर 2016 का अंतिम परिणाम घोषित कर देगा। और दोस्तों, upsssc ने ये परिणाम घोषित कर दिया है और मेरी खबर एक बार फिर 100% सही साबित हुई है और ये बात आपने दोस्तों देख ही ली होगी। ठीक है दोस्तों, अब बात कर लेते हैं। दोस्तों, ये है ऑफिशियल नोटिस, गन्ना पर्यवेक्षक विज्ञापन संख्या 20 परीक्षा 2016। इसमें कुल गन्ना पर्यवेक्षक के चार सौ सैंतीस पद थे, जिसमें अनारक्षित की 275 सीट थी, एससी की, अ, 74 सीट हैं, एसटी की 11 थी और ओबीसी की 77 सीट हैं। ठीक है, इसके सापेक्ष लिखित परीक्षा एवं साक्षात्कार के उपरांत अंतिम चयन हेतु कुल 430 अभ्यर्थियों का परिणाम आयोग की बैठक में अनुमोदित किया गया है। इसका मतलब यह हुआ कि इसमें 7 सीटें अब भी रिक्त रह गई हैं, 7 सीटों पर योग्य अभ्यर्थी नहीं मिले हैं। ठीक है, अच्छा, अब इसमें जो है <clears throat> ये आप देख लीजिए, इसमें रोल नंबर वाइज दिया हुआ है, जिन जिन बच्चों का अंतिम सिलेक्शन हुआ है गन्ना पर्यवेक्षक 2016 की भर्ती में, ये उन सभी के रोल नंबर्स हैं। ठीक है दोस्तों, अब जो है बात करेंगे हम कट ऑफ के संबंध में, इसका कट ऑफ कितना गया है उसकी बात कर लेते हैं। दोस्तों, ये है विज्ञापन संख्या 20/2016 का अंतिम कट ऑफ। ठीक है, जनरल कट ऑफ है दोस्तों इसमें दो सौ सत्तावन। ठीक है, एससी कट ऑफ है 228, एसटी कट ऑफ है दो एक सौ अड़तालीस और ओबीसी कट ऑफ है दो सौ चौवन। ठीक है, तो मतलब जनरल और ओबीसी में 3 नंबर का इसमें डिफरेंस है। ठीक है, और इसमें जो है ये डेट ऑफ बर्थ है, मतलब जनरल में जो बच्चा सेलेक्ट हुआ है जिसके सबसे कम नंबर है, मतलब जो लास्ट का बच्चा है, उसकी डेट ऑफ बर्थ है 7 जनवरी चौरानवे। इस डेट ऑफ बर्थ का मतलब दोस्तों ये है। ठीक है, अब इसमें जो, अ, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के आश्रित हैं उनका कट ऑफ गया है 195, विकलांग जन का कट ऑफ है 222 और महिला कट ऑफ है कुल 135 नंबर। जी हाँ दोस्तों, और इसमें एक्स सर्विसमैन के कोई भी पद नहीं है। ठीक है दोस्तों, तो भैया ये कट ऑफ है आपका पूरा गन्ना पर्यवेक्षक 2016 का अंतिम कट ऑफ।
अब इसमें दोस्तों एक बात और होती है, मुख्य रूप से हम उसे पढ़ लेते हैं, जो मेन बात है वो क्या है, देखो यहाँ ये पढ़िए आप। दी गई व्यवस्था के अनुसार यदि दो या अधिक अभ्यर्थी बराबर बराबर औसत अंक प्राप्त करें तो लिखित परीक्षा में उच्चतर अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थियों को उच्चतर स्थान पर रखा जाएगा। मतलब अगर जो मानो एक छात्र है उसके भी नंबर दो सौ सत्तावन है, ठीक है, और एक और छात्र है उसके नंबर भी दो सत्तावन बैठ रहे हैं, इंटरव्यू के नंबर और प्लस रिटर्न के नंबर जोड़कर, तो इसमें से जिस छात्र के नंबर लिखित परीक्षा में ज़्यादा हैं उसको महत्व दिया जाएगा, मतलब उसको अंतिम सूची में शामिल किया जाएगा, ठीक है। और एक बात बता दूं आपको, अगर ये दोनों छात्र लिखित परीक्षा में भी बराबर नंबर लाते हैं तो इन दोनों में से उस छात्र को अंतिम सूची में शामिल किया जाएगा जो आयु में ज़्यादा होगा, जो आयु में ज्येष्ठ होगा, ये ना ना। अगर लिखित परीक्षा में भी बरा-, बराबर बराबर अंक प्राप्त करें तो सूची में उस अभ्यर्थियों को उच्चतर स्थान पर रखा जाएगा जो आयु में ज्येष्ठ होगा। ये बात आप देख लीजिए, ठीक है। तो ये फंडा होता है, मतलब जो छात्र लिखित परीक्षा में बराबर अंक प्राप्त करते हैं उसमें जो आयु में ज़्यादा होता है उसी को अंतिम सूची में स्थान दिया जाता है। दोस्तों ये परिणाम घोषित हो गया है, गन्ना पर्यवेक्षक 2016 का अंतिम परिणाम है। एक बार मेरी खबर 100% सही साबित हुई है, अब तो आपको यकीन हो गया होगा। दोस्तों आपको हमेशा मैं सही न्यूज़ देने का ही प्रयास करूंगा, कभी भी आपको गलत न्यूज़ देने का प्रयास नहीं किया जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो ये खबर है यूपी ट्रिपल एस सी के एक परिणाम के संबंध में। और हाँ, जिसमें, अ, इस भर्ती में जिन जिन छात्रों का सिलेक्शन हुआ है उनको मेरी तरफ से एक बार फिर से बहुत बहुत बधाइयाँ, ठीक है दोस्तों। यही न्यूज़ थी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर सकते हैं और अपने काम की ऐसी और वीडियोस पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को शेयर कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।